नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। bihar के सासाराम और बिहार शरीफ में रामनवमी के दिन भड़की सांप्रदायिक हिंसा और उसके बाद हुई घटनाओं की धमक सोमवार को बिहार विधानसभा में महसूस हुई। बीजेपी इस मुद्दे पर पूरी तरह से हमलावर दिखी और मुख्यमंत्री nitish kumar पर विफल कानून व्यवस्था का आरोप लगाकर इस्तीफा देने की मांग की। बता दें कि बीजेपी ने विधानसभा में प्रश्नकाल के शुरू होते ही रामनवमी पर हुए हंगामे का मुद्दा उठाया। पार्टी विधायकों ने हिंसा को लेकर सरकार पर कई आरोप लगाए और खूब हंगामा किया। पार्टी ने प्रदेश में जंगल राज रिटर्न्स का आरोप लगाया। वहीं सत्तारूढ़ महागठबंधन की तरफ से जवाब देते हुए जेडीयू नेता विजय कुमार चौधरी ने पूरे घटनाक्रम को एक साजिश बताया। सवाल उठाते ही सत्ता पक्ष और विपक्ष आमने सामने आ गया। बीजेपी नेता बेल में उतरकर हंगामा करने लगे। इधर हंगामा बढ़ते देख विधानसभा स्पीकर अवध बिहारी चौधरी ने सदन की कार्रवाई दो बजे तक स्थगित कर दी। पूर्व कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद ने bihar में रामनवमी के दौरान हुई घटना पर कहा कि यह बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। मुझे ये बताइए कि लोगों को रामनवमी मनाने का अधिकार है या नहीं? आप शांति क्यों नहीं कायम कर सकते? बिहार शरीफ में दंगे हुए, बस जलाई गई, गोलीबारी हुई, आपकी पुलिस क्या कर रही है? पिछले साल तो सब कुछ शांतिपूर्वक हो गया, इस साल क्यों नहीं हुआ? यह बड़ा सवाल है। उन्होंने कहा, प्रधानमंत्री बनने के चक्कर में nitish kumar का शासन पर जोर नहीं है और नहीं ध्यान। साजिश तो उन्होंने की कि हमारे गृह मंत्री को रोक दिया। रविशंकर प्रसाद ने आगे कहा कि लोग गोली चला रहे हैं, दंगे हो रहे हैं, तो आप हम पर क्यों आरोप लगा रहे हैं? गौरतलब है कि bihar के सासाराम और बिहार शरीफ में रामनवमी के दिन विभिन्न कारणों से हिंसा भड़क गई। करीब चार दिनों तक उपद्रवियों ने जमकर बवाल काटा। रोड़ेबाजी, गोलीबारी, आगजनी, बम ब्लास्ट और लूटपाट जैसी घटनाओं को अंजाम दिया। स्थिति को नियंत्रित करने के लिए धारा एक सौ चौवालीस लगानी पड़ी, साथ ही इंटरनेट सेवा भी बंद करनी पड़ी। वहीं गृह मंत्री ने राज्यपाल से बात करने के बाद केंद्रीय बल की टुकड़ियों को bihar भेजने का फैसला लिया था। फिलहाल राज्य पुलिस हिंसा में शामिल लोगों को चिन्हित कर कार्रवाई कर रही है। अभी तक अस्सी से अधिक लोगों की गिरफ्तारी की गई है। राज्य के मुख्यमंत्री nitish kumar ने पूरे मामले में कड़ी कार्रवाई करने को कहा है। इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।